देश के गिरते भूजल को लेकर जहां होगी चिंता, वहां का भूजल स्तर ही कमआयोजन स्थल एक्सपो मार्ट के पास वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम के माध्यम से लगातार बढ़ रहा भूजल स्तर ततोत याति जॉयद जिस शहर में देश के गिरते भूजल को लेकर थिता हाग चक भजम नंस्थन एक्सपो मार्ट के आमपा की स्थिति शहर की अपेक्षाकृत कुछ ठीक है। ग्रेटर नोएडा स्थित एक्सपो मार्ट के आसपास का भूजल स्तर के आंकड़ा पर नजर डालें तो यहां 202 वाई में मानसून से पहले 11.48 मीटर था, जो मानसून के बाद शून्य तीन मीटर भूजल स्तर बढ़कर 11.45 मीटर हो गया। 2022 में मानसून से पहले यहां का भूजल स्तर 11.25, इस बार का भूजल स्तर काफी ऊपर आ जाएगा। विशेषज्ञ एक्सवी मार्ट में बढ़ते भूजल के पीछे बहा लगे आद वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम की भी मानते हैं। वहीं यहां जिले के दसवें ब्लाकों एक्सपो मार्ट, लाख विसरक के आसपास भूजल के अकर मीटर गिय भूजत स्र गौतमबुद्ध नगर मिले एक में भूजल का स्तर लगातार खतरनाक आयोजन गौतमबुद्ध नगर जिले श्रेणी की ओर जा रहा है। गैतम्ब के ग्रेटर ए में होने जा रहा है। नगर में एक दशक में भूजल स्तर दस इस बर का विषय है। पानी की बचत न तक सातवें दिया बाटर बॉक का स्थायी है सभी के लिए समान हाजल चिशेषण संगठन सरकारों के विशेष दादरी जव ममसू के बाद मबसू से हते पाँच दशमलव एक चार शून्य आठ सौ बावन छह सौ सत्रह आर इक्यासी पंद्रह सौ नब्बे सोलह दशमलव सात छह चौदह दशमलव छह चार नोट सभी को मात्र मीटर में है। 2001 एन 2021 ए जी दो शून्य दो दो गौतमबुद्ध नगर जिले के ब्लाकों की भूजल संसाधनों की स्थिति विकासखंड का नाम भौगोलिक बाट दनकौर जेवर नोट क्षेत्रफल हेक्टेयर में रिचार्ज दोहन उपलब्ध हेक्टेयर मीटर में कशित तैंतीस हजार चार सौ छिहत्तर भूजल रिवार्ड सात हजार सात सौ पैंतीस दशमलव छह दो वार्षिक भूजल दोहन नौ हजार पचानवे दशमलव आठ पाँच भूजल उपलब्ध शून्य दशमलव शून्य शून्य रिचार्जिंग के कम होते सोर्स और भूजल का अधिक दोहन के कारण यह स्थिति कनी है। पूरे देश में करीब 36 लाख तालाब है, यदि उन्हें साफ कर पानी रिचार्ज की अव्यवस्था हो जाए तो गिरते भूजल को बचाया जा सकता है। नदियों को भी साफ किया जाना आवश्यक है, इससे भूजल स्तर ठीक होगा। का पुत्र अन्यमा हमारे यहाँ आद वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम लगे हैं। हर सात में करोड़ लीटर जल संचयन का काम होता है। आसपास घनी आबादी है और वहां जल दोहन होने के कारण भूजल स्तर में ज्यादा सुधार नहीं हो पाता है। हम तीन पाँच मेगावाट सौर ऊर्जा का उत्पादन करते हैं। एवस्पो मार्ट जीरो कार्बन उत्सर्जन करता है। हम लोग पर्यावरण संरक्षण के लिए प्रतिबद्ध है। रिमार chain and H mart and centre हम कन विभाग प्राधिकरण व अन्य संबंधित विभाग के साथ मिलकर भूजल रिचार्ज के लिए काम कर रहे हैं। भूजल संकट सभी वह लिए चिता का विश्व अनावश्यक जल का उपयोग वध करना होगा। ताता सरस्टिक एल 0.00 प्रतिनिधि व एक्टिविस्ट भाग लेंगे पहुंच गया है। वहीं ग्रामीण क्षेत्र में यह है आर्थिक रूप से समृद्ध उत्तर प्रदेश तिरानवे प्रतिशत दोहित कर लिया जाता हजार वर्ग मीटर के प्लाट में लगी। प्रत्येक वर्ष की भांति इस वर्ष भी 12 से 18 मीटर है। दस वर्ष पहले का गौतमबुद्ध नगर जिला भूजल की है।
गैतमबद्ध नगर का भूजल स्तर दे है। इसी तरह से यहाँ करीब 1200 वर्तमान जल संबंधी परिस्थितियों शहरी क्षेत्र में 15 से 20 मीटर था करम व उसके प्रद्ष्ण की चपेट में से तीन पफीट प्रतिवर्ष की दर से नैचे सौसयटेयां हैं। नियमानुसार इन सभी पर यह यिता को जायगा। मिस्टर द आर टत कम छह से टेन माथा है। यह कुल भागालक त्रकल ज रहा है। इस कारणा के द मे वटर हार्वेस्टिंग लगाना आनवा में भजन का स्तर 25 से 30 मौटर से तीन फीट भजल लगातार गिर रहा प्रतिवर्ष रिचार्ज होता है। उसका करीब बाईस हज़ार उद्योग हैं जो s00 से 50 में ही बाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम लगे हैं।